नमस्कार, संतुलन और जीवन शक्ती के साथी साधक समग्र कल्यान और आत्म खोच के लिए आपके मार्ग दर्शक हमारे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम चक्र ध्यान की दुन्या में एक आकरशक यात्रापन निकल रही हैं, हमारे भीतर प्रवाहित होने वाले उर्जा केंद्रों की खोज। अपने चक्रों को संग्रेखित करने, अपनी आंतरिक उर्जा को जगाने और सद्भाव की गहरी भावना का अनुभव करने के लिए तैयार हो जाईए। आईए चक्र ध्यान के ज्यानवर्धत अभ्यास में गोता लगाए। चक्र ध्यान एक प्रकार का ध्यान है जो शरीर में साद चक्रों या उर्जा केंद्रों पर केंद्रित होता है। माना जाता है कि चक्र हमारे शारिरिक, भावनात्मक और आध्यात्मिक कल्यान के लिए जिम्मेदार है। जब चक्र संतुलित होते हैं, तो हम स्वस्थ, खुश और अपने सच्चे स्वरूप से जुड़ा हुआ महसूस करते हैं हाला कि जब चक्र अवरुद हो जाते हैं, तो हमें शारिरिक लक्षण, भावनात्मक असंतुलन या आध्यात्मिक वियोग का अनुभव हो सकता है चक्र ध्यान चक्रों को खोलने और शरीर में संतुलन बहाल करने में मदद कर सकता है चक्र ध्यान के दौरान आप बारी-बारी से प्रत्यक चक्र पर ध्यान के इंद्रित करेंगे, इसे उर्जा के घूंते हुए पहिये के रूप में कलपना करेंगे चक्रों को खोलने में मदद के लिए आप मंत्रों या ध्वनियों का भी उप्योग कर सकते हैं जैसे ही आप ध्यान करते हैं, आपको शरीर में गर्मी, जुन्जुनी या दबाव जैसी सम्वेदनाएं महसूस हो सकती हैं ये सम्वेदनाएं इस बात का संकेत हैं कि चक्र खुल रही हैं चक्र ध्यान का अभ्यास किसी भी लंबाई के लिए किया जा सकता है लेकिन आम तौर पर इसे हर दिन 10 से 15 मिनट से शुरू करने की सला दी जाती है आप एक शांत कमरे में चक्र ध्यान का अभ्यास कर सकते हैं या आप ओनलाइन या किसी एप पर निर्देशिक ध्यान पा सकते हैं चक्र ध्यान के कुछ लाब इस प्रकार है शारिरिक स्वास्थि में सुधार, चक्र ध्यान तनाव, दर्द और सूजन को कम करके शारिरिक स्वास्थि को बहतर बनाने में मदद कर सकता है यह प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने और मींद में सुधार करने में भी मदद कर सकता है भावनात्मक कल्यान में वृद्धी, चक्रध्यान, चिंता, अवसाद और तनाफ को कम करके भावनात्मक कल्यान को बहतर बनाने में मदद कर सकता है यहां आत्मसम्मान, करुणा और आनन को बढ़ाने में भी मदद कर सकता है गहरा आध्यात्मिक संबंध, चक्रध्यान आपके आंतरिक्स्व और परमात्मा के बारे में जागरुकता बढ़ा कर आपके आध्यात्मिक संबंध को गहरा करने में मदद कर सकता है यहां आपको अपने अंतरग्यान और मार्गदर्शन से जुड़ने में भी मदद कर सकता है यदि आप चक्रध्यान आजमाने में रुची रखते हैं तो तैयारी के लिए आप कुछ चीजे कर सकते हैं एक शांत जगा ढूंदे जहां आपको कोई बाधा न पहुचे आरामदायक कपड़े पहने ऐसी स्थिती में बैठेन या लेतें जो आपके लिए आरामदायक हो अपनी आखें बंद करें और कुछ गहरी सासे ले अपनी सांसों पर ध्यान केंद्रित करें और अपने शरीर को आरामद करने दें एक बार जब आप तनाव मुक्त हो जाते हैं तो आप अपने शरीर में चक्रों की कलपना करना शुरू कर सकते हैं अपनी रीड के आधार पर मूल चक्र से शुरू करें और अपने सिर के शीर्ष पर मुकुट चक्र तक बढ़ते रहें। जैसे ही आप प्रत्यक चक्र की कलपना करते हैं। उसके रंग, ध्वनी और संबंधित गुणों पर ध्यान केंद्रित करें। आप चक्रों को खोलने में मदद के लिए मंत्रों या प्रतिज्ञानों का भी उप्योग करना चाह सकते हैं। जब तक आप चाहे तब तक चक्रों की कलपना करना और उन पर ध्यान केंद्रित करना जारी रखें। जब आपका काम पूरा हो जाए तो कुछ गहरी सासे ले और अपनी आखे खोले। चक्रध्यान एक शक्तिशाली उपकरण है जो आपके शारिरिक, भावनात्मक और आध्यात्मिक कल्यान को बहतर बनाने में मदद कर सकता है। यदि आप इसे आजमाने में रुची रखते हैं, तो मैं आपको इसे आजमाने के लिए प्रोटसाहित करता हूँ। यदि आपके चक्रों को संग्रेखित करने का विचार आपको पसंद आया, तो इस विडियो को लाइक करना और अधिक ज्यानवर्धक सामगरी के लिए सदस्यता लेना न भूले। ध्यान के संबंध में अपने विचार या अनुभव नीचे टिपणियों में साजा करें, और अगली बार तक आपका चक्र ध्यान आपको एक सामंज से पूर्ण और जीवन्त जीवन की ओर ले जाए।